Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Bharti Airtel की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट आउट हो चुका है। साथ में एट रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है। एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं रिजल्ट्स पर। पहले गाइस कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को कवर करेंगे। मिलियंस में नंबर है। इनकम है thirty seven thousand nine hundred sixteen crore का, पिछले क्वार्टर में thirty eight thousand three hundred thirty nine crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में thirty six thousand two hundred ninety three point nine crore का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 18,234 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 18,084.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 17,311.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इनकम में डाउन और एक्सपेंस इंक्रीज हुआ, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है, बट ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज है। और उसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है गाइस, यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो एक्सेप्शनल आइटम से 2455 करोड़ का खर्च भी हुआ था, जिसके बाद कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है two hundred twenty seven hundred seventy eight crore का, पिछले क्वार्टर में फोर्टी वन हंड्रेड एट करोड़ का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में फाइव थाउजेंड फोर्टीन करोड़ का। Quarter on quarter year on year दोनों में बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। और यहाँ पे नेट प्रॉफिट कंपनी का टू थाउजेंड सिक्सटी एट करोड़ का, ट्वेंटी पिछले क्वार्टर में twenty eight hundred seventy six crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में forty two hundred twenty six crore का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में डाउन देखने को मिला है। EPS three point five one rupees का quarter on quarter year on year में डाउन देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, लेकिन profit quarter on quarter year on year दोनों में डाउन है। ईयर ऑन ईयर में डाउन होने का रीजन एक्सेप्शनल आइटम्स बहुत ज़्यादा खर्च किया गया था। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में one lakh fifty one thousand four hundred seventeen crore का इनकम है और ट्वेंटी थ्री में one lakh forty thousand eighty one crore का इनकम था। इनकम में तो इंक्रीज है, लेकिन एक्सपेंसेस कंपनी का हुआ है seventy one thousand six hundred ninety crore का, ट्वेंटी थ्री में sixty seven thousand eight hundred seventy one crore का। एक्सपेंस में भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट है कंपनी का इस बार का twelve thousand six hundred seventy nine crore का और ट्वेंटी थ्री में sixteen thousand five hundred sixty point seven crore का डाउन देखने को मिला। एक्सेप्शनल आइटम्स के कारण seventy five hundred seventy two crore का चार्ज किया था और नेट प्रॉफिट eighty five hundred fifty eight crore का और ट्वेंटी थ्री में twelve thousand two hundred eighty seven crore का बहुत बड़ा फॉल देखने को मिला है। EPS twelve point eight rupees पे, जो कि पिछले साल से मतलब ट्वेंटी थ्री से बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रही है। Segment wise mobile services India, Africa, South Asia, Airtel business, home services, digital TV services, others, इन सभी से बिजनेस कर रही है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इंक्रीज किया, ईयर ऑन ईयर में भी इंक्रीज किया, बट कंपनी के एक्सेप्शनल आइटम्स में खर्च होने के कारण quarter on quarter, year on year और फाइनेंशियल ईयर एंडेड दोनों तीनों में कंपनी का प्रॉफिट बहुत बड़ी तरह से गिरावट देखने को मिला है। वहीं अगर हम इसके कंपनी का स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेगा इस, तो इनकम है कंपनी का twenty four thousand seven hundred sixty five crore का, पिछले क्वार्टर में twenty four thousand two hundred twenty four crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में twenty one thousand nine hundred sixty six point six crore का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया, लेकिन एक्सपेंसेस eleven thousand three hundred fifty nine point eight crore का पिछले क्वार्टर में ten thousand nine hundred forty two crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में ten thousand three hundred seventy one crore का एक्सपेंस हुआ था, जो कि एक्सपेंसेस भी कंपनी का बहुत ज़्यादा हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, ईयर ऑन ईयर में। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है thirteen hundred four thirteen thousand four hundred five crore का, पिछले क्वार्टर में thirteen thousand two hundred eighty two crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में eleven thousand five hundred ninety five crore का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि डाउन है quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट है eighteen hundred twenty three point nine crore का, पिछले क्वार्टर में fourteen hundred fourteen point four crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में thirteen hundred fifty two four crore का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। EPS three point zero nine rupees का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस स्टैंडअलोन में एक्सेप्शनल आइटम्स में खर्च नहीं हुआ, इसलिए प्रॉफिट इंक्रीज किया, लेकिन कंसोलिडेटेड में एक्सेप्शनल आइटम्स में खर्च हुआ है, जिसके कारण प्रॉफिट में बहुत बुरी तरह से गिरावट देखने को मिला है। अगर हम बात करें शेयर ओवरऑल कंपनी का रिजल्ट ठीक ठाक है, एवरेज देखने को मिला, कोई खास रिजल्ट पेश नहीं किया। शेयर की बात करें twelve hundred eighty four point three rupees पे क्लोज किया, zero point one three percent का माइनर से इंक्रीज किया। लेकिन गाइज वन मंथ में फोर पॉइंट सेवन परसेंट का प्रॉफिट है, थ्री मंथ में फिफ्टीन परसेंट का प्रॉफिट और सिक्स मंथ में थर्टी सेवन परसेंट की प्रॉफिट है। तो गाइस कंपनी का शेयर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाई जा चुका है, अब यहाँ से चांसेस है कि कंपनी के शेयर में गिरावट आ सकती है। रीजन कि इसके प्रॉफिट कंसोलिडेटेड में बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है, इसलिए अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, और अगर फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं तो वेट एंड वॉच कीजिए। तो अब हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.